हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? I hope आप सब बहुत ही बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि हम लोगों का जो मई का मंथ है ये तो ख़त्म होने वाला है, क्या जून के महीने में हम लोगों को कमीशन मिलने वाले हैं या फिर पेंडिंग जो विड्रॉल है वो मिलने वाले हैं, या फिर पेमेंट प्रोसेसर आने वाले हैं, या फिर वो ट्रैकर आने वाले हैं, या फिर हम लोगों को बोनसेस मिलने वाले हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इन सारे के सारे पॉइंट के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों उससे पहले अगर चैनल पर चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोगों को जून के महीने में। तो गाइस मिस्टर एस ने कहा था कि हम लोगों को बहुत जल्द वो वेरीफाई लॉन्च मतलब हो सकता है, देख सकते हैं हम लोग अपने बैक ऑफिस में। लेकिन दोस्तों इसके बारे में डेट नहीं बताया है कि कब ये लॉन्च होगा। तो गाइस मुझे लगता है कि शायद अगर जून के महीने में आ जाता है अगर वो वेरीफाई, और वो वेरीफाई हम लोग अगर दिख जाता है तो फिर हम लोग जितने भी फोल्डर है सभी फोल्डर को यहाँ पे के वाई सी वेरीफाई करना है। I mean कि आपका आईडी जो है ONPASSIVE के फोल्डर जो आईडी है वो उसको वेरीफाई करना है। तो गाइज़ यहाँ पे फोल्डर का भी वेरीफाई करना है, और अगर आप एक यूज़र्स हो तो आपको भी यहाँ पे वेरीफाई करना होगा, क्योंकि जो भी वो ये इसमें रजिस्ट्रेशन किया है उन लोगों को सबको यहाँ पे के वाई सी करना है, चाहे वो फोल्डर हो या फिर नॉन फोल्डर हो, यहाँ पे के वाई सी करना कंपलसरी रहेगा। क्योंकि मिस्टर एस ने बहुत पहले भी कहा था कि जितने भी यहाँ पे यूज़र्स ये ज्वाइन करेगा हम लोगों को यहाँ पे यूनिक और ऑथेंटिकेट और रियल यूज़र चाहिए, तो यहाँ पे सभी को के वाई सी वेरीफाई करना होगा। तो गाइस अगर वो वेरीफाई आ जाता है जिस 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 तरीके से पिछले 360 वेबिनार मिस्टर एस मुफरा ने कहा था कि ये मतलब टेस्ट हो चुका है, टेस्टिंग हो चुका है और इसको कभी भी लाइव कर सकता है, तो इसका डेट नहीं बताया है। तो I think कि वो अगर मिस्टर एस मुफरा लॉन्च करेंगे तो मुझे लगता है कि वो डेफिनेटली लाइव आके बताएंगे। और देखते हैं कि जून के महीने में फिर मिस्टर एस मुफरा वो ट्रैकर को कब लॉन्च करता है या फिर डेट कब देता है। अभी इसके बारे में तो डेट अनाउंसमेंट नहीं किया है। बात कर लेते हैं पेमेंट प्रोसेसर के बारे में। तो गाइस आप सबको पता हुआ कि जून के महीने में पेमेंट प्रोसेसर आएगा या नहीं, क्योंकि मिस्टर एस मुरा ने 360 वेबिनार पे, पिछले वेबिनार पे 360 में यहाँ पे ये क्लियर कहा था कि इसको जो पेमेंट प्रोसेसर है वो और भी देखा जा रहा और भी स्मूथली मतलब बहुत सारा पेमेंट प्रोसेसर को देखा जा रहा और उसको भी टेस्ट किया जा रहा है। तो गाइस मुझे भी लगता है कि जून के महीने में इसके बारे में भी कोई इन्फॉर्मेशन मिल सकता है।
तो गाइस फिर बात कर लेते हैं पेंडिंग विड्रॉल के बारे में। तो गाइस आप सबको पता होगा कि पेंडिंग विड्रॉल तब तक नहीं आएगा जब तक हम लोगों को ये कंफर्म नहीं होगा कि पेमेंट प्रोसेसर मतलब टेस्टिंग हो चुका है और उसको लाइव कर चुका है। जब तक ये इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा तब तक हम लोगों को वो पेंडिंग विड्रॉल जो है, आई मीन कि जो हम लोग पे विड्रॉल के लिए लगाए हैं वो पेंडिंग है, वो पेंडिंग विड्रॉल नहीं मिल सकता या फिर उसका हम लोग उम्मीद नहीं कर सकते जब तक हम लोगों को ये इन्फॉर्मेशन नहीं मिल जाएगा कि पेमेंट प्रोसेसर लाइव हो चुका है या फिर उसको टेस्ट करके लाइव कर चुका है। क्योंकि दोस्तों जब टेस्टिंग करके लाइव कर देगा तो फिर हम लोगों को ये मतलब मालूम चल जाएगा कि बहुत जल्द फिर हम लोगों को कमीशन मिल जाएगा। तो गाइस फिर बात कर लेते हैं बोनसेस के बारे में, क्योंकि दोस्तों गुरसमिंदर सर के वीडियो आप लोग कल देखे होंगे, अगर नहीं देखे हैं तो आप लोग ONPASSIVE की team champion official YouTube channel पे जाके देख सकते हो। वहाँ पे लगभग वीडियो बना हुआ है दो घंटे का, तो वहाँ पे आप लोग जाके देखेंगे और जो न्यू इन्फॉर्मेशन है आप लोग वहाँ से रिसीव करेंगे। तो गाइज़ आप लोग जाके देख सकते हैं, वहाँ पे न्यू इन्फॉर्मेशन दिया गया है, आप लोग न्यू इन्फॉर्मेशन गेन कर सकते हैं ONPASSIVE के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे, I mean की जो इंडिया के जो टीम चैम्पियन है उसके यूट्यूब चैनल पे। तो गाइज़ आने वाले समय में हम लोगों को और भी न्यू इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकता है जून के महीने में। तो गाइज़ देखिए जून के महीने में क्या क्या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, क्योंकि मिस्टर एस मुरा के कहने का अकॉर्डिंग हम लोगों को जो बैंक अकाउंट में पेंडिंग विड्रॉल के लिए रिक्वेस्ट डाले हैं या फिर क्रिप्टो वाले में विड्रॉल के लिए रिक्वेस्ट डाले हैं, I think कि मिल जाना चाहिए। क्योंकि मिस्टर एस मुरा ने कहा कि जो बैंक अकाउंट का अमाउंट फ्रीज किया गया था वो ONPASSIVE के बैंक अकाउंट में एक वीक के अंदर आने वाले हैं। तो गाइज नेक्स्ट 360 वेबिनार पे मिस्टर एस मुफरा अगर आएंगे तो उस 360 वेबिनार पे मिस्टर एस मुरा ज़रूर बताएंगे कि वो अमाउंट जो फ्रीज़ किया गया था वो अमाउंट ONPASSIVE के बैंक अकाउंट में आ गया है या नहीं। अगर आ गया है दोस्तों तो फिर आप सो लोग सोचिए कि हम लोगों को फिर बहुत जल्द कमीशन मिलने वाले हैं, बोनसेस मिलने वाले हैं, पेंडिंग विड्रॉल जो है वो विड्रॉल हम लोगों को मिलने वाले हैं। लेकिन अभी इसके बारे में कोई बात नहीं कह सकते। मिस्टर एस मुरा 360 वेबिनार पे आएंगे और डेफिनेटली इसके बारे में बता बताएंगे। तो दोस्तों आने वाले समय में हम लोगों को बहुत कुछ यहाँ पे मिलने वाला है, जैसे कि मैं सारे के सारे पॉइंट के ऊपर डिस्कस किया कि हम लोगों को बोनसेस मिलने वाले हैं, कमीशन मिलने वाले हैं, पेंडिंग विड्रॉल आने वाले हैं, वो ट्रैकर आने वाले हैं, केवाईसी करने वाले हैं वो वेरीफाई के थ्रू से। तो गाइस आने वाले समय में हम लोगों को बिजी रहने वाले हैं बहुत। और फिर हम लोगों को यहाँ पे जो रियल बंदा है जिसका नेम चेंजेस कर सकता है, अभी कर सकते हैं। I mean कि अगर वो फोल्डर में नेम अगर चेंज करना चाहते हैं या फिर वो ई एस में नेम चेंज करना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोग नेम चेंज कर सकते हैं और सही डॉक्यूमेंट से वेरीफाई करेंगे तो उस डॉक्यूमेंट में जो नेम लिखा वही नेम आप लोग ओ ई एस में रखेंगे, ताकि फिर आपको के वाई सी करने में कोई परेशानी कोई दिक्कत ना आए।
तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल पर चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें।